तो गाइस बहुत वीडियो देख लिया यूटीब पे की ऐसा आपको नमबर प्लेट देकार आप ओनार का डिटेल निकाल सकते हैं लेकिन आज आप नहीं कर पाते हो लेकिन आज ग्यारेंडी के साथ बोल रहा हूं कि आप कर पाएंगे ही कर पाएंगे ग्यारेंडी बोलना जो Google Chrome browser है तो उस पे आप एंटर कर दीजिए और यहाँ पे परिबाहन नामकार एक website है तो उसको simply आप सार्च कीजिए सार्च करने के बाद कुछ भी नहीं करना है इस website पे आपको आना पड़ेगा और यहाँ पे 3. पे क्लिक करने के बाद रिक्वेस्ट स्टॉप साइट कर ना पड़ेगा simply और कुछ भी नहीं करना है ठीक है उसके बाद आपको थोड़ा नीचे आईए और यहाँ पे आपको भेकल रिलेटर सर्विस आपको नजर आड़ा आए तो उसके उपर simply आपको क्लिक करना पड़ेगा क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप 3. पे जाईए और फिर से आप request text of site mode में कर लिजे करने के बाद यहाँ पे आपको select करना पड़ेगा आपका जो state है तो जो मैं state से ब्लाउं करता हूं तो गाईज सिंप्ले ओस्ट बेंगल को search कर रहा हूं search करने के बाद गाईज कुछ भी नहीं करना है यहाँ पे आपका जो आटियो का number है आटियो को यहाँ पे select कर लिजे तो मेरा जो आटियो का number है यहाँ पे मैं search कर सकते हूं ठीक है तो गाईज code नहीं देने का आप यहाँ पे search कर लिजे तो simply में जैसे search कर रहा हूं आपका आटियो आप भी search कर सकते है तो simply search करने के बाद guys यहाँ पे proceed पे click कर रहा हूं ठीक है और आपको आटियो नहीं पता है तो किसी को आप पूछ लिजिए वह आसानी से आपको बता देगा यहाँ आप ऐसा इंटरफेस आने के बाद यहाँ पे आपको simply कुछ भी नहीं करना बहुत सार ओफ्सेन है लेकिन आपको simply यहाँ पे proceed पे click करने के बाद guys आप ऐसा एक नया एंटरफेस आपको देखने मलेगा नया पेज पे आएगा और यहाँ पे withdrawal of application तो simply guys यहाँ पे आपको click कर आप पड़ेगा तो click करने के बाद आपको step by step देखना हो 100% guarantee बोल रहाँ काम करेगा ही करेगा ठीके guys तो यहाँ पे आपका जो registration number है वेकल का आप bike और four wheel art दोनों कहीं चेक कर सकते हैं ठीके guys यहाँ पे car का भी चेक कर सकते हैं लोडी बागेरा सब कुछ ठीक है यहाँ पे registration number आप देख सकते हैं तो simply मैं दे दिया हूं और यहाँ पे chassis number लगेगा तो guys chassis number आप कह से मिलेगा और application number भी आपको कहा से मिलेगा तो इस complete एक लिए वीडियो को पुड़ा देखिए क्योंकि process आपको जनना पड़ेगा simply तो guys simply आपको कुछ भी नहीं करना है आपको जनना पड़ेगा अपना जो phone पे है तो phone पे में जाए और यहाँ पे आपको bike insurance नाम करके एक option आएगा तो यहाँ पे आपको अगर आपने नहीं पहले नहीं सार्च किया है तो यहाँ पे insurance आदार पे क्लिक किजिए और यहाँ पे आपका bike number यहाँ पर enter कर लिजिए simply तो guys यहाँ पे कोई bike का number आप जो bike का detail दीकरा होना चाहते उसका यहाँ पर number एंटर कर लिजिए और यहाँ पर submit पे क्लिक कर लिजिए process पे क्लिक करने के बाद guys यहाँ पे ऐसा आपको चूज करना पड़ेगा insurance इसको खरिदना नहीं है just आपको दिखा रहा हूँ एक process है ठीक है तो यहाँ पे guys ऐसा error आपको देखने को मिल रहा है पहले आप ओपर पे देखिए कि गारी का owner का नाम भी आ गया ठीक है और किसी का भी इहाँ पे एंटर कर सकते कोई यह नहीं है कि आपका ही लागेगा किसी का भी देखिए और प्रॉसिट्ट पे क्लिक किजे और यहाँ पे आप देख सकते चैसेस नमबर आ गया ठीक है यहाँ यहाँ पे चैसेस नमबर को आप पहले note कर लीजे तो मैं इसकी वह भी आपको दिखाएंगे comment करेंगे तो यहीं बताएंगे यहाँ पर आपको application पर on click किजिए और यहाँ पर show details पर click किजिए simply show details पर click करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर contact details address और owner name father's name and mobile number अब सब कुछ यहाँ पर देख लिया ना गाइस एकदम सही बोल रहाँ 100 पास एक genuine वीडियो तो गाइस वीडियो अच्छ लगे और इससे simple process आप जानना चाहते हैं तो मेरे को comment करके बताएं इससे ज्यादा simple मेरे को पता है और आपको बता दूंगा ठीक है